हेलो एवरीवन, मैं एम डी यादव और आप देख रहे हैं SURYODAY Success Point। आज के इस क्लास में हम सॉल्व करेंगे कक्षा 9 की प्रश्नावली 2.3 का क्वेश्चन नंबर 2 एंड 3। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, जिससे कि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। तो सेकंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं इसका। एक्स का cube minus a x square plus six x minus a को x माइनस ए से भाग देने पर शेषफल हमें ज्ञात करना है। तो इसमें हमें x माइनस ए का भाग देना है, तो इसमें भाग नहीं देना है, सिर्फ आपको x is equal to minus a है तो x बराबर में जीरो लगाना है आपको। X माइनस ए है तो लेफ्ट से राइट में हम लेके जाएंगे तो किसमें चेंज हो जाएगा, प्लस ए आ जाएगा। तो x इज इक्वल टू कितना लिखना है आपको, प्लस ए लिखना है। अब हमारा बहुपद लिखना है, बहुपद क्या है इसका, x cube minus a x square plus six x minus a. इसमें ए लिखना है आपको, x cube a cube minus a है आपका और एक्स स्क्वायर है तो ए स्क्वायर, सिक्स है, एक्स है तो ए आएगा और माइनस ए, ए का क्यूब है a cube minus a square है और यहाँ पे वन है तो ए क्यूब हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ए क्यूब। सिक्स को हम ए से गुणा करेंगे तो सिक्स ए जा सिक्स, तो सिक्स ए माइनस ए, यहाँ तक हुआ हमारा। अब a cube minus a cube, तो ए क्यूब से माइनस ए क्यूब कट हो जाएगा और हमारे पास अब बचेगा सिक्स ए माइनस ए, और इसकी वैल्यू क्या आएगी, सिक्स ए में से हमें ए घटाना है तो five a, five a. Next लेंगे हम third number question. Third number question है, जांच कीजिए कि सात प्लस तीन एक्स, सात प्लस तीन एक्स, तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का एक गुणनखंड है या नहीं। हमें बताना है कि जो सात प्लस तीन एक्स है वो तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का एक गुणनखंड है या नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमको लेना है सात एक्स को, तो सात प्लस तीन एक्स बराबर में जीरो लेना है। सात प्लस में था, लेफ्ट से राइट में जाएगा तो माइनस में आ जाएगा, माइनस सात, तीन एक्स बराबर माइनस सात। अभी तीन इधर गुणा में था तो भाग में आ जाएगा माइनस सात बटा तीन, तो x बराबर क्या आ गया, माइनस सात बटा तीन। अब आपको क्या करना है, x की वैल्यू रखनी है इस बहुपद में। तो बहुपद लिखते हैं हम तीन एक्स का क्यूब प्लस सात एक्स, तीन ऐसा कैसा, x का क्यूब है तो माइनस सात बटा तीन का क्यूब प्लस सात और माइनस सात बटा तीन। अब इसको सॉल्व करते हैं तो तीन ऐसा कैसा इंटू सात को हम तीन बार गुणा करेंगे तो सात को तीन बार ऐसे गुणा करेंगे तो तीन सौ तैंतालीस आता है। कितना आता है, तीन सौ तैंतालीस। सात का क्यूब होता है तीन सौ तैंतालीस। और यदि घात सम है तो माइनस को प्लस में चेंज कर दीजिए, अगर घात विषम है तो माइनस को माइनस ही रहने दीजिए। और तीन का होता है तीन नम सत्ताईस प्लस सातों सातों उनपचास, और माइनस प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पर? माइनस हो जाएगा और बटा में क्या रहेगा हमारा तीन। तीन से कट करेंगे, तीन एकम तीन तीन नम सत्ताईस। तो हमारे पास है माइनस तीन सौ तैंतालीस बटा नौ और माइनस फोर्टी नाइन बटा तीन। अब इनका एलसीएम लेके हमें प्लस करना होगा। तो एलसीएम लेके प्लस करेंगे तो माइनस नौ और तीन का जो एलसीएम होगा वो नौ ही होगा। नौ एकम नौ तो तीन सौ तैंतालीस को एक से गुणा करेंगे, तीन सौ तैंतालीस ही आएगा। तीन को नौ से करेंगे तो तीन त्रिका नौ आएगा, तीन आएगा। तो तीन को नौ से गुणा करेंगे, तीन नम सत्ताईस के साथ हासिल दो, तीन चौक बारह बारह और दो चौदह, बारह और दो चौदह, एक सौ सैंतालीस। माइनस माइनस क्या होता है? प्लस होता है। सात और तीन दस का ज़ीरो, हासिल एक, चार और एक पाँच पाँच और चार नौ, तीन और एक चार, माइनस चार सौ नब्बे। क्या नौ के बारे से कट होगा? नहीं कट होगा तो इसको ऐसा कैसे रखेंगे? यदि यहाँ पर ज़ीरो आता, यदि यहाँ पर ज़ीरो आता तो ये इसका गुणनखंड होता, लेकिन यहाँ पे ज़ीरो नहीं आया तो ये गुणनखंड नहीं है। अब इसका आंसर क्या लिखेंगे हम? गुणनखंड नहीं है, गुणनखंड नहीं है। यदि वैल्यू ज़ीरो आती है यहाँ पे तो गुणनखंड होता, लेकिन यहाँ पे ज़ीरो नहीं आया इसलिए गुणनखंड नहीं है।